विधानसभा के शीतकालीन सत्र की शुरुआत आज से हो गई है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए सुभाषपा अध्यक्ष ओम प्रकाश जी हैं। ओम प्रकाश जी, आज से शीतकालीन सत्र की शुरुआत हुई है। इससे पहले एक बैठक होती है, सर्वदलीय बैठक, जिसमें तमाम आश्वासन पार्टी की तरफ से दिया था कि सुचारू रूप से सदन की कार्रवाई शुरू होगी, लेकिन देखने को मिला कि सदन की कार्रवाई से पहले ही विपक्षी पार्टियां सदन के बाहर ही जो कि प्रदर्शन करती हुई नजर आई, खासतौर पर अगर हम बात करें समाजवादी पार्टी की।
तो समाजवादी पार्टी कोनो काम हो, कोनो काम तो हो नहीं। खूटा उपारो, खूटा गाड़ो, झगड़ा करो, यही तो है। प्रदर्शन से क्या हुआ? कल कार्य मंत्रणा में यही तो मैं कहता हूं, कल भी यही बात बताया कि जब सर्वदलीय बैठक होती है, कार्य मंत्रणा होती है, सभी दल के लोग तय करते हैं कि सुचारू रूप से सदन की कार्रवाई चलेगी, तो फिर प्रदर्शन करने की कौन सी आफत आ गई आपको विधानसभा में? वो उनका काम है, वो अपना करें, हम लोग अपना करें। जनता से जुड़े हुए जो मुद्दे हैं आज के तारीख में, गरीबों के बिजली के कनेक्शन काटे जा रहे हैं, बीस हजार, पच्चीस हजार, पंद्रह हजार, तीस हजार उनके बिजली के बिल हैं, तो उनके कनेक्शन तो कट रहे हैं। लाखों करोड़ों रुपया अमीरों के बिजली के बकाए हैं, वहां कनेक्शन काटने की हिम्मत किसी अधिकारी की नहीं है। यहीं लखनऊ में सैकड़ों करोड़ रुपया एक एक बंगले में विधायक मंत्रियों के हैं बकाए, वहां काटने नहीं जाएंगे, लेकिन कहां जा रहे हैं? गरीब के हैं। ये कि बड़ा मुद्दा, इस मुद्दे पर कोई पार्टी चिंतन करने को तैयार नहीं कि इस नाते को गौवा में है नहीं, वो खाली यहीं प्रदर्शन करके फोटो खिंचवा के अखबार से कि हम आपके लिए लड़ रहे हैं।
इस बार का जो सत्र है छोटा है, तीन दिन का सत्र है, और ऐसे में ये माना जा रहा है कि कम दिन का सत्र है तो तमाम प्रमुख मुद्दे जो है उस पर उठाए जाएंगे, इस पर चर्चा होगी। आपकी पार्टी की तरफ से सदन में कौन कौन से वो मुद्दे होंगे जिसको उठाए जाएंगे?
देखिए, हमारी पार्टी की तरफ से पहला गरीबों के जो बिजली के कनेक्शन काटे जा रहे हैं, अमीरों के कर्जे अगर माफ हो रहे हैं तो इनके भी बिजली के बिल माफ किए जाएं, क्योंकि सरकार ने ही फ्री राशन दे करके उनका मन बढ़ा दिया है, फ्री में मीटर लगा दिया। ये नहीं कहा कि हम फ्री में मीटर लगा रहे हैं अब आपका बिल आएगा। अब वो सोच रहा कि फ्री का मीटर है तो बिल कहाँ से आएगा, तो वो मस्त एकदम आराम से है। एक ये बड़ा मुद्दा है गरीबों का। दूसरा, समाज और प्रदेश तभी तरक्की करेगा देश जब शिक्षा एक रूपता हो, एक समान शिक्षा हो, अनिवार्य हो और फ्री हो। गरीबों का इलाज फ्री में, जातिवार जनगणना, तकनीकी शिक्षा कक्षा चार से लागू हो, बेरोजगारी चरम पे बढ़ रही है, महंगाई एक सुरसा डाइन की तरह मुंह बाए हुए है। इन तमाम चीज़ों को लेके अब समय छोटा सदन है, सत्र छोटा है, अब जो समय मिलेगा इसी में अपना किया जाएगा।
ये भी देखने को मिला कि आज सदन में जो नेता प्रतिपक्ष हैं वो अखिलेश यादव नजर नहीं आए। साथ ही तमाम आरोप प्रत्यारोप भी चुनाव के दौरान लग रहे हैं, क्योंकि तीन सीटों पर चुनाव हो रहा है उत्तर प्रदेश में, तो समाजवादी पार्टी की तरफ से सरकारी मशीनरी और तमाम चीज़ों का आरोप लग रहा है। क्या मानते हैं कि वाकई में चुनाव में तमाम इस तरह के दुरुपयोग हो रहे हैं?
जब समाजवादी पार्टी की सरकार थी तो तमाम गरीब कमजोर लोग जिला पंचायत सदस्य जीते तो उनको हरवा दिए। प्रमुखी के चुनाव में जिसको चाहिए उसको गुंडई के बल पे उसको प्रमुख बनाते थे। इन्होंने ही किया ना, वही हाल चेयरमैन के चुनाव में किए थे। यही डिम्पल यादव जी निर्विरोध लोकसभा हुई थी ना, किसके दम पे हुआ था? सरकार के दम पर। पर्चा नहीं भरने दिए गए, जो भरा उसी को उठवा लिए, पर्चा उठवा लिया गया। तो जो आपने सिखाया है उसी रास्ते पर, जो सड़क आपने बनाई है उसी सड़किया पर तो लोग चल रहे हैं, तो काहे को दिक्कत हो रही है?
अच्छा, आपका एक राय मशवरा था जब पिछला उपचुनाव हो रहा था आजमगढ़ में, तब आप कहते कि अखिलेश यादव को सड़क पर निकलना चाहिए, लोगों से मिलना चाहिए, वो एसी में कमरे में बैठे। लेकिन इस बार देखने को मिला कि वो मैनपुरी में सबसे ज़्यादा प्रचार प्रसार किए, लोगों से मुलाकात भी की। तो कहीं ना कहीं क्या मानते हैं कि वो आपकी राय को माने हैं?
नहीं, चचेरा भाई धर्मेंद्र यादव चुनाव लड़ता तो प्रचार नहीं होगा, लेकिन जब पत्नी चुनाव लड़ती हैं डिम्पल यादव जी, तब अखिलेश जी निकलते हैं। अपनी लाज बचाने के लिए <laughs> एक दिन हाजिरी देने खतौली चले गए, रामपुर चले गए और वहीं गांव-गांव घूम रहे हैं। सिर्फ पत्नी अगर चुनाव नहीं लड़ती तो भी एसी से नहीं निकलते। <laughs> पत्नी ने मजबूर कर दिया कि चलो एसी से बाहर।
क्या लगता है कि अब इस तरह के और जो चुनाव होंगे उसमें अखिलेश यादव निकलेंगे?
अब वो उनका विषय हो, निकले न निकले, हम तो कहें सुतले रहे तो ठीक रही, क्या जरूरत है। अब जो नेताजी करके चले गए, अब वो चीज़ किसी के बस का नहीं है, कोई कर पाए। विरासत बचा लें वही बहुत।
धन्यवाद। ये थे हमारे साथ ओम प्रकाश राजभर जी, जिन्होंने बड़, बड़ी बेबाकी से अपनी बातों को रखा और साफ तौर पर कहा कि अखिलेश यादव अगर नेताजी की विरासत को बचा ले तो यही बहुत बड़ी बात है। वीडियो जर्नलिस्ट राजेश के साथ अश्विनी सिंह, Punjab Kesari, लखनऊ।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को Subscribe करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।